तो देखिए, बॉर्डर्स पर सिक्योरिटी फोर्सेस को लेकर, पेट्रोलिंग को लेकर बीते दिनों चर्चा हुई, जिसको लेकर चीन और भारत के बीच कुछ समझौते भी हुए, लेकिन सबकी निगाहें इस वक्त इस द्विपक्षीय वार्ता पर टिकी हुई हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति Xi Jinping के बीच आखिर क्या बातचीत होने वाली है। सबसे ज्यादा निगाहें पाकिस्तान की इस द्विपक्षीय वार्ता पर है। तो एशिया के दो सबसे मजबूत देश जब बातचीत करेंगे, विचारों का आदान प्रदान करेंगे, मुद्दों पर अपनी राय रखेंगे। हर कोई जानना चाहता है कि कौन-कौन से वो मुद्दे होने वाले हैं। वहीं वैश्विक शांति के लिए क्या पहल ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान की जाएगी, क्योंकि रशिया में ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। विस्तार से जानकारी के साथ मेरे सहयोगी राकेश हमारे साथ जुड़ गए हैं। राकेश, दोनों देशों के प्रमुखों के बीच इस बैठक को लेकर क्या अहम जानकारियां आपके पास हैं? क्योंकि देखिए, एशिया के दो सबसे मजबूत देश और 5 साल बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति Xi Jinping की ये मुलाकात होने वाली है। किन मुद्दों पर यहाँ पर बातचीत होती हुई नजर आएगी?
स्वाति, देखिए, जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि आपने देखा होगा कि ब्रिक्स सम्मेलन से पहले ही जो एल एस, एल ए सी का विवाद था उसको सुलझा लिया गया है।
हम्म।
मैं बात कर रहा हूं पूर्वी लद्दाख की, जिसमें गलवान क्षेत्र आपको याद होगा जून 2020 जब दोनों देशों के सैनिकों के बीच जो है वो झड़प हुई थी, जिसमें तकरीबन चीन के 40 सैनिक मारे गए थे जबकि भारत के 20 सैनिक शहीद हुए थे।
हम्म।
तो इसको लेकर के जो विवाद था वो सुलझा लिया गया है। पूर्वी लद्दाख में देपसांग और डैम चौक जो इलाका है वहां पे अभी तक पेट्रोलिंग बंद थी 2020 से ही। इसको लेकर के अब दोनों देशों की सेनाएं जो है वो पीछे हटेंगी, वहां पे पेट्रोलिंग की प्रक्रिया शुरू की जाएगी।
हम्म। जी।
इसके अलावा जो महत्वपूर्ण बात है, जब दोनों देश के नेता सामने टेबल पे बैठेंगे तो जो सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा होगा, जो जानकारी मिल पा रही है, उसमें ट्रेड का मुद्दा होगा, निवेश का मुद्दा होगा।
हम्म।
दोनों देश के नेता इस पे बातचीत करेंगे। सवाल यह उठता है कि जिस तरीके से चीन और भारत ने पहल की है, जो उनके बीच विवाद और जो तनाव 2020 से ही चल रहा था, उसमें कहीं ना कहीं कमी नजर होती दिख रही है।
हम्म।
तो अब ये देखने वाली बात होगी स्वाति कि दोनों नेता जब टेबल पे बैठेंगे तो ट्रेड के अलावा किन-किन विषयों पे बात होगी, ये देखने वाली बात होगी।
हम्म।
लेकिन अगर ब्रिक्स की बात की जाए तो जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी का जोर, जोरदार स्वागत हुआ है चीन में, वो सबने देखा है।
हाँ।
और साफ तौर पे रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है उन्होंने बोला है कि देखिए, भारत और चीन के बीच जो रिश्ते हैं बहुत ही प्रगाढ़ हैं, महत्वपूर्ण हैं।
हम्म।
जिस गर्म जोशी से स्वागत किया गया वो साफ देखने को मिल रहा था।
हम्म।
लेकिन देखिए, जो सबसे बड़ी बात है स्वाति, वो ये है कि अगर तीन शक्तिशाली देश, जिसमें भारत है, रूस है, चीन है, अगर वो आते हैं तो कहीं ना कहीं जो विकसित देश हैं, जो पश्चिमी देश हैं, उनको ये सोचना पड़ेगा कि आखिरकार जो तीनों देश हैं अगर वो एक साथ आते हैं तो जो राजनीति की और जो दबाव की नीति है वो 360 डिग्री घूम सक घूम सकती है।
जी राकेश। हम्म। हाँ। हम्म। बिल्कुल, देखिए राकेश, और ब्रिक्स देशों की क्या कूटनीति होती है ये भी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि 2022-2023 के सम्मेलन का भी हम जिक्र कर लेते हैं जहां पर ब्रिक्स करेंसी को लेकर भी चर्चा हुई थी और ये जानकारी सामने निकल कर आ रही है कि ब्रिक्स करेंसी को लेकर भी कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए जा सकते हैं ताकि डॉलर जिस तरह से ग्लोबल मार्केट में अपनी पकड़ बनाए हुए है उसे थोड़ा कमजोर जरूर किया जाए, यूरो को कमजोर किया जाए, इस पर सहमति होगी। लेकिन देखिए राकेश, इस बात को भी समझने की जरूरत है, एक बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत की भी, जिस तरह से व्यापार के बहुत सारे साधन हैं और आ, कहीं ना कहीं चीन को ये बात बहुत अच्छे से पता है कि ग्लोबल मार्केट में भारत की क्या वैल्यू है। यही वजह है कि इस दौरे से पहले चीन का रवैया बॉर्डर पर भी थोड़ा नरम हुआ और अब मुलाकात में भी ये देखने को मिलेगा।
स्वाति देखिए, ब्रिक्स का इंपॉर्टेंस है क्यों, जरा ये सोचने वाली बात होगी, देखने वाली बात होगी।
हम्म।
क्योंकि जो ग्लोबल जीडीपी है उस उसमें ब्रिक्स देशों की 27 फीसदी हिस्सेदारी है।
जी।
इसके अलावा जो यूरोपीय यूनियन के देश हैं उनकी जीडीपी में जो ग्लोबल जीडीपी है उसमें केवल हिस्सेदारी 14 फीसदी है। तो जरा सोचिए, तुलना करिए तो कहीं ना कहीं जो ब्रिक्स के देश हैं उनकी हिस्सेदारी लगभग दुगुनी है।
हम्म।
तो जरा सोचिए कि कितना महत्वपूर्ण ये देश है। और जहां तक बैंक की बात है, एक एक बात मैं स्वाति कहना चाहूंगा कि ब्रिक्स देशों का खुद का बैंक है जो कि ब्रिक्स देशों को सहायता करता है, वो शंघाई चीन में है।
जी राकेश। हम्म। हम्म।
जहां तक इनके करेंसी की बात है तो साउथ अफ्रीका ने ये पहल की थी कि अगर पश्चिमी देशों का एक करेंसी हो सकता है, यूरो हो सकता है, तो क्यों नहीं ब्रिक्स देशों का ये हो सकता है।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो अब इसको लेकर के भी जब तमाम देश के नेता, 28 देश के नेता पहुंचे हैं, जब वो टेबल पे बैठेंगे तो कहीं ना कहीं इस मामले पे भी विचार किया जा सकता है, क्योंकि इसके पहले भी ये मुद्दा उठाया जा चुका है।
हम्म। जी राकेश। हम्म।
स्वाति।
बिल्कुल राकेश, देखिए इस मुद्दे पर बातचीत होगी, लेकिन चीन और भारत के बीच किन-किन मुद्दों पर बात होती है, आज पूरी दुनिया की निगाहें इस पर टिकी हुई है। राकेश, बहुत शुक्रिया जानकारियों के लिए। इस बड़ी खबर पर आप नजर बनाए रखिए।